नमस्कार साथियों, आप लोगों के साथ ये धोखा होता है क्या कि मैगी दो मिनट में बनेगा, बट बनता नहीं है ना। लेकिन आज मैं आपको reasoning के कुछ ऐसे शॉर्ट ट्रिक्स बताऊंगा जो निश्चित रूप से मैगी दो मिनट में बने ना बने, बट इन शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से उन प्रकार के क्वेश्चंस को आप दो मिनट क्या बहुत सेकेंडों में बना सकते हैं। तो आइए Maggi two minute short tricks में सीखते हैं कि क्या वैसे reasoning के शॉर्ट ट्रिक्स हैं जिनको आप बिना कलम चलाए चुटकी बजाय अप्लाई करें और आंसर्स आएंगे। ओके, सो हम मिक्स फॉर्मेट में करेंगे। पहला शॉर्ट ट्रिक मैं आपको काउंटिंग ऑफ ट्रायंगल का देता हूं। जब भी आपको त्रिभुज की संख्या गिननी हो, लेट सपोज पहला सिचुएशन ऐसा है कि एक ट्रायंगल, इसमें बहुत सारे लाइंस you आ रहे हैं, तो वैसे केस में अगर आपको त्रिभुज की संख्या गिननी है तो आपको सुल्तान मूवी का वो गाना याद करना होगा, बेबी को बेस पसंद है, आधार। ठीक है, तो यहां पे वो आधार ढूंढिए, बेस ढूंढिए जिसपे आपके सारे के सारे ट्रायंगल्स बने हुए हैं। तो वो ये आधार दिख रहा है, इसके ऊपर सारे ट्रायंगल्स हैं। तो आधार पे आपको जस्ट नंबरिंग करना है वन टू थ्री फोर, और इन सारे संख्याओं को आप जोड़ दें, आपको टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स मिल जाएंगे। ठीक है, इसी का दूसरा प्रारूप, अगर इस ट्रायंगल में मैं बेस की संख्या बढ़ा देता हूं, बेस की संख्या बढ़ाने का अर्थ क्या है कि पहले तो ये बेसिक स्ट्रक्चर जो हमने सीखा वो है, अब इसमें मैं बेसिस की संख्या बढ़ाया, मतलब एक बेस मैंने यहां से यहां लिया, दूसरा मैंने छोटा सा लिया, फिर से एक ये लिया और फिर से एक छोटा सा ये बेस ले लिया, मतलब बहुत सारे बेसेस कर दिए। तो आप अपने उस गाने पे अडिग रहे, बेबी को बेस पसंद है, और नंबरिंग करना शुरू, one two three four five six, सबको जोड़ा, पंद्रह और छह इक्कीस, पूरे में इक्कीस, फिर one two three four five six, यहां पे इक्कीस, वन टू थ्री, इस स्ट्रक्चर में सिक्स, वन टू थ्री को जोड़ने से one two three, one two three को जोड़ा, यहां भी सिक्स, और वन टू थ्री को जोड़ा, यहां भी सिक्स। अब आप इन सबको जोड़ दीजिए तो इक्कीस इक्कीस बयालीस और अठारह साठ ट्रायंगल्स आपको मिलते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जब भी आपको ऐसा दिखे कि ट्रायंगल्स हैं, उसमें बेसेस हैं, बेसेस की संख्या कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, just you need to number the base, at the base you get the number of triangles. ठीक है, ये पहला सूत्र है जो ट्रायंगल में मैगी दो मिनट में बने ना बने, बट ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे। अब इसका नेक्स्ट प्रारूप अगर आप देखते हैं, एक बार एग्जाम में कुछ यू प्रश्न आपको देखने को मिला और लोग घबरा गए। लोगों ने कहा कि ये जो ट्रिक था यहां अप्लाई तो हो ही नहीं पाया, ऐसा तो सीखा ही नहीं था। आपने सीखा था, बस आप अप्लाई कर नहीं पा रहे थे।
ये सारे बेसेस हैं, इन पे ट्रायंगल इधर बना है, तो ये one two three four and five, मतलब इतने में पंद्रह, वन टू थ्री, यहाँ पे छह और यहाँ पे एक, और इन सब को आप जोड़ते चले तो आपको कितने मिल जाएंगे, बाईस। इसी को मैं अगर कुछ ऐसे बना दूं तो भी कोई फर्क नहीं आना है। इन बातों से आप निश्चिंत रहें कि आप जैसे भी इन स्ट्रक्चर्स को बनाइए, यहां पे एक तो एक, one two three six, one two three four five, पंद्रह, ट्वेंटी टू। तो ये जो पहला स्ट्रक्चर मैंने दिखाया, this was a basic one, और इसके हिसाब से अभी के वक्त कैसे सवाल आपको मिलेंगे, तो कुछ ऐसे सवाल आपको मिलेंगे। सो जस्ट बेस पे ध्यान दें, उसको नंबरिंग करें, ऐड करें, you get the number of triangles. Clear है? लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती है। बात यहां इसलिए नहीं खत्म होती है क्योंकि फिर समय के साथ एग्जामिनेशन में एसएससी 2017 के पेपर में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला। SSC, this is ssc je 2017 में कुछ ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला। क्या यह, यह बेस मेथड से बनेगा? हाँ बिल्कुल बनेगा। अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखते हैं तो वन टू मतलब यहां तक में हमारे पास तीन है, और इसी स्ट्रक्चर को हम नीचे लाते जाते हैं अगर, तो यहां पे वन टू मतलब इस पॉइंट पे भी हमें तीन ट्रायंगल्स मिल रहे हैं। मतलब इस बीच वाले पार्ट में हमारा ट्रिक काम किया। अब इस साइड वाले पार्ट में प्रॉब्लम क्या था कि यहाँ पे ये एक ही ट्रायंगल था, तो इसके लिए हमें कोई ट्रिक की आवश्यकता नहीं थी, और यही ट्रायंगल ऊपर जाकर के एक और ट्रायंगल बन रहा था, तो एक यहाँ था। इसी प्रकार इस स्ट्रक्चर में देखिए तो एक ये बड़ा वाला triangle and the same way यहां पे आप देखिए तो एक ये छोटू ट्रायंगल, तो टोटल छह और चार इस स्ट्रक्चर में आपको कितने ट्रायंगल्स मिल रहे हैं, दस ट्रायंगल। तो आज हम इस बेस मेथड पे ज्यादा से ज्यादा विचार कर रहे हैं कि क्या किस तरीके से आप बेसिस को रिकॉग्नाइज करके उनको नंबर करके और उस स्ट्रक्चर को गिन सकते हो, और अगर कुछ एड ऑन है तो उसको आपको नहीं भूलना है। सो काउंटिंग के लिए एक वर्ड याद रखिए जो प्रायः आपको हेल्प करेगा, और अगर आप इसको याद नहीं रखेंगे तो परेशान करेगा, दैट इज कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन का अर्थ क्या हुआ, जैसे कि ये ट्रायंगल था हमारा, बट ये वाला हिस्सा एक ट्रायंगल नहीं था, लेकिन ये जब कंबाइन हो रहा था तो एक ट्रायंगल बन रहा था।
तो बेस के आधार पे, ट्रिक्स के आधार पे क्वेश्चंस बनते हैं, लेकिन अभी के वक्त सिर्फ इतने से काम नहीं होगा। आपको ये विचार करना होगा जब ये टिल्टेड हो जाए या फिर जब उसमें कुछ एक्स्ट्रा एड ऑन बातें जुड़ जाएं तो भी आपको विचार करना होगा। So this is I what I want to tell you कि मैगी दो मिनट में बने ना बने, बट अगर बेस के बेसिस पे आपको कोई भी क्वेश्चन मिलता है तो निश्चित रूप से आप उसको बना लेते हैं। ओके, सो इस बेसिस पे मैं आपको एक प्रश्न दे रहा हूं, ये एक होमवर्क प्रश्न है, बड़ा ही आसान, आपके परीक्षा का पूछा हुआ क्वेश्चन। इसका आंसर आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, इसका आंसर आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और हाँ, मैं ऑप्शंस नहीं दूंगा तो तुक्केबाजी नहीं चलेगी। इंजीनियर लोग हैं ना, बड़े जुगाड़ू होते हैं, बट मैं आंसर्स नहीं दूंगा, आपको तुक्केबाजी नहीं करना है। प्रश्न कुछ बड़ा ही आसान सा है कि ये ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल यहां है और इसी के अंदर एक ट्रायंगल और है। समझ में आ रहा है? बड़ा ही सिंपल सा प्लेन सा डायग्राम मैंने बनाया है, बिल्कुल भी कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश नहीं की है। ट्रायंगल, कुछ लाइंस बनाए हैं और उसके अंदर हमने कुछ और ट्रायंगल्स बनाए हैं। तो आप इस पे विचार करें और मुझे बताएं कि क्या इसमें त्रिभुज की संख्या कितनी है। ऑप्शंस नहीं है, यू नीड टू आंसर। ठीक है, तो ये हमारा पहला शॉर्ट ट्रिक ट्रायंगल के बेसिस पे। अब जब ट्रायंगल के ट्रायंगल अंदर की बात हो गई है, ठीक है, तो ये आपका पहला होमवर्क है। दूसरा शॉर्ट ट्रिक ये है, मैगी टू मिनट्स, तो हर वीडियो में हम दो दो शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे। दूसरा शॉर्ट ट्रिक ये है कि ये एक ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा, दिस इज सेकेंड ट्रिक। अब क्योंकि यहां पे ट्रायंगल के अंदर मैंने ट्रायंगल बनाना शुरू किया है, तो इससे आपके मन में ये बातें आई होंगी कि अगर किसी त्रिभुज के अंदर हम ढेर सारे त्रिभुज बना दें तो क्या होगा। तो एक ट्रायंगल था, उसके अंदर मैंने रिवर्स करके एक ट्रायंगल बनाया और इस बात का ध्यान रखा कि वो हर वर्टाइसेस को टच कर रहा है। तो नए ट्रायंगल कितने बनते हैं, एक, दो, तीन और चार। तो टोटल ट्रायंगल आपके कितने हो गए, पांच। नए ट्रायंगल कितने बने, चार। टोटल ट्रायंगल क्योंकि एक पहले था तो पांच हो गए। ठीक है, अब इसको हम नेक्स्ट फॉर्म में ले जाएं तो लेट्स सपोज कि अगर एक ट्रायंगल है, इसके अंदर हमने एक यूं ट्रायंगल बनाया तो चार नए बन गए होंगे। फिर इसके अंदर हमने एक ट्रायंगल और बनाया तो चार और बन गए होंगे, तो हमें कितने ट्रायंगल्स मिल गए, नौ ट्रायंगल मिल गए। सिंपल सी बात, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ओके, तो जब भी आपको ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल्स मिलते जाएं और वो वैसे ट्रायंगल हो जो साइड्स को, वर्टाइसेस को टच करें, तो हर बार चार नए ट्रायंगल बनते चले जाते हैं। Again a very simple trick.
अब इसके बेसिस पे अगर हम क्वेश्चन के वेरिएशन को देखते हैं तो लेट्स सपोज कि कुछ ऐसा सिचुएशन आ जाए कि ये ट्रायंगल, ये एक ट्रायंगल, ये दूसरा ट्रायंगल और ये तीसरा ट्रायंगल, ठीक है। तो ये एक बाहर वाला एक ट्रायंगल था, जब हमने ये ट्रायंगल बनाया होगा तो चार नए ट्रायंगल बने, जब हमने ये ट्रायंगल बनाया होगा तो चार और नए बने, और जब ये बनाया होगा तो चार और नए ट्रायंगल बन गए। मतलब टोटल त्रिभुज की संख्या कितनी हो गई? थर्टीन। टोटल त्रिभुज की संख्या कितनी हो गई? तेरह। और वैसे भी कहते हैं ये तेरह को अशुभ नंबर मानते हैं, जो लोग न्यूमरोलॉजी में बिलीव करते हैं उनका कहना है। इसके बारे में मुझे बहुत नहीं पता है। कुछ होटल्स में आप देखेंगे रूम नंबर थर्टीन नहीं होगा, ठीक है। कुछ जगहों पे आप बैच नंबर थर्टीन नहीं पाएंगे, कुछ लोगों की मान्यता है, कुछ लोगों की नहीं है। तो एक तो होमवर्क आपको मैंने वो दिया, और एक होमवर्क आप और ले लीजिए, एक होमवर्क आप और ले लीजिए, इसका भी आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जो भी समस्याएं हों वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि ये एक ट्रायंगल है, इसके अंदर ढेर सारे ट्रायंगल्स हैं। बिल्कुल आसान फॉर्म में आप इनको बना सकते हैं। इतने सारे ट्रायंगल्स बना दिए, मैं उम्मीद करता हूं यह क्लियर होगा। तो इन दोनों चीजों की बातें आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ये आपका दूसरा होमवर्क है और अभी मैंने आपको पहला होमवर्क भी दिखाया, ये आपका पहला होमवर्क है। तो इन दोनों के आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई भी समस्या हो मुझे बताइए, और जो नए ट्रिक्स सीख रहे हैं उनको अप्लाई कीजिए। फिर से वही बात, मैगी दो मिनट में बने ना बने, बट अगर इन ट्रिक्स पे आपके क्वेश्चंस आते हैं तो बिना कलम के निश्चित रूप से आप उनको बना सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आपने इस ट्रिक को एंजॉय किया। अपना ध्यान रखें, घर वालों का ध्यान रखें। आप लोगों के आंसर्स का इंतजार रहेगा मुझे कमेंट सेक्शन में, और मैं वादा करता हूं मैं पर्सनली सबको रिप्लाई करूंगा। Waiting for your answers. Take care, stay blessed, over and out.